Home. By the jungle. Path.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Newsarticle और हम आपको आज की सबसे बड़ी और अहम खबर से रूबरू कराते हैं। ये खबर बेसिक शिक्षा विभाग से आ रही है, जो बिल्कुल हैरान करने वाली खबर है। आपको बता दें कि बेसिक शिक्षा महकमा जब स्कूलों के कायाकल्प की बात कर रहा है और करोड़ों रुपए इस पर खर्च भी किए जा रहे हैं, तब जिले के हलधरमऊ ब्लॉक में एक ऐसा स्कूल सामने आया है जो बिल्डिंग के अभाव में पीपल के पेड़ के नीचे चल रहा है। गर्मी हो या बरसात हो, बच्चे इसी पेड़ के नीचे बैठकर पढ़ाई करने को मजबूर हैं। ये हालात इसलिए हैं क्योंकि बेसिक शिक्षा विभाग के जिम्मेदार अफसरों ने एक साल पहले स्कूल के बिल्डिंग को जर्जर बताकर गिरा तो दिया, लेकिन नया स्कूल बनवाना भूल गए। अब अफसरों की इस लापरवाही का खामियाजा यहां पढ़ने वाले एक बच्चों को भुगतना पड़ रहा है। के पूर्व माध्यमिक विद्यालय कपूरपुर की है। स्कूल भवन न होने के चलते यहाँ के बच्चे इस पेड़ के नीचे बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं। यहाँ के शिक्षकों की माने तो इस स्कूल की बिल्डिंग पुरानी होने के चलते काफ़ी जर्जर हो गई थी और पिछले वर्ष विभाग ने उसे नीलाम करते हुए गिरवा दिया था। पुरानी बिल्डिंग के बदले यहाँ नया स्कूल भवन बनाने का प्रस्ताव भी दिया गया, लेकिन जिम्मेदार अफसरों ने इस प्रस्ताव को कचरे के डिब्बे में फेंक दिया। अब इसका खामियाजा यहाँ के बच्चे भुगत रहे हैं। यहाँ पढ़ रहे बच्चों से जब इस तरह खुले में पढ़ाई करने को लेकर सवाल किया गया तो बच्चों ने जो कुछ बताया उसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे।
नाम आशुतोष दुबे है, मैं UPSkapoorpur स्कूल में पढ़ने आया हूँ। और यहाँ पर सर ये बहुत लकड़ियाँ ऊपर से गिरती है और कभी-कभी तो बिच्छू भी निकलते हैं। और जब बरस वर्षा होती है तो यहाँ पर सर पानी भर जाता है। सर हमारे सर इस पर भी बैठकर सर पढ़ाए हैं। और सर रोड पर वो रोड है सर उस पर भी पढ़ाए हैं सर। सर कुछ मदद वो टंकी वाले भैया जी कर देते हैं तो सर वहाँ पर भी हम पढ़े हैं। और सर ऐसे रोज़ सर हमारे पढ़ाते हैं और सर रोज़ खतरा बना रहता है, पानी सर रोज़ बरसता है और कभी-कभी बहुत सारे बिच्छू निकलते हैं सर।
क्या बनना चाहते हो?
सर हम साइंटिस्ट बनना चाहते हैं।
की छात्रा सौम्या ने कहा कि बरसात हो या गर्मी, हर मौसम में उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ता है। बरसात होने पर उन्हें भागकर आसपास के घरों में शरण लेनी पड़ती है।
कपूरपुर हलधरमऊ में पढ़ती हूँ।
क्या समस्या है यहाँ पर?
यहाँ पर जब हम पढ़ते हैं तो पेड़ पर चिड़िया बैठती है और हमारे सब बैग और कॉपी किताब भी गंदे कर देते हैं। और यहाँ पर कई बार सांप भी निकले हैं और सब पेड़ पर एक बार सांप निकला था सर, हम लोगों ने सर बच गए सर भाग कर। लेकिन और बैग पर कई बार बिच्छू सर पेड़ से बिच्छू भी कई बार गिरे।
और ये बरसात में कैसे आप लोग देखते हो?
जब बरसात होती तो हम लोग हम लोग यहाँ से भागकर कहीं स्कूल में छुपते हैं, कहीं सर टंकी में, यही होता है।
तो स्कूल तो यहाँ है नहीं, स्कूल में कहाँ छिपती हो?
सर स्कूल में हम नहीं सीखते सर, वो एक कमरा है तो सर कहीं उसके पीछे सर कहीं भाग कर घर गए। सर कहीं टंकी नहीं, बरसात में पढ़ाई नहीं हो पाती।
मतलब बरसात में पढ़ाई नहीं हो पाती।
क्या बनना चाहते
टीचर।
बच्चों की सुरक्षा को लेकर अभिभावकों में भी लगातार चिंता बनी रहती है। अभिभावक कन्हैया लाल ने बताया कि जिस पेड़ के नीचे स्कूल चल रहा है उसके आसपास काफ़ी झाड़ियां हैं और इन झाड़ियों से जहरीले जीव जंतु बाहर निकल आते हैं, जिससे बच्चों में डर बना रहता है। इसलिए बच्चों की निगरानी के लिए उन्हें भी स्कूल आना पड़ता है।
है। हम यहाँ के निगरानी के लिए आए हैं, देख रहे हैं कि बच्चे कैसे पढ़ते हैं, क्या व्यवस्था है। यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं है। स्कूल नीलाम हुआ, गिर गया। कई बार सूचना भेजी गई, उस पर कोई देखभाल नहीं हुआ, ना इसकी सूचना दोबारा आई और ना कोई अधिकारी यहाँ आए चेक करने। बच्चे यहाँ झाड़ी के बगल बैठ पढ़ रहे हैं। यहाँ पर कोई जानवर निकलता है, काटता है, क्या करता है, इससे सरकार से कोई मतलब नहीं है, अधिकारी से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर आंधी पानी तूफान कोई भी आ जाए, बच्चे कहाँ बैठेंगे, कहाँ पढ़ेंगे, ये कोई व्यवस्था नहीं। अध्यापक अध्यापिका सभी लोग पढ़ा रहे हैं तो कैसे पढ़ा रहे हैं, किस मजबूरी से पढ़ा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो तो वो जानते हैं और हम लोग जानते हैं। डेली आते हैं, देखते हैं और कितनी परेशानी से बच्चे पढ़ते हैं, कहाँ पर क्या करते हैं। कोई व्यवस्था ही नहीं है यहाँ स्कूल की। इतने दिन से पड़ा हुआ है सारा मामला, वैसे इस पर कोई किसी की, की निगाह ही नहीं है सरकार की। क्या करेंगे यहाँ पर।
की बिल्डिंग को लेकर स्कूल की सहायक शिक्षिका सीमा वर्मा ने बताया कि स्कूल बिल्डिंग न होने से खुले आसमान के नीचे बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, इससे काफ़ी परेशानी हो रही।
जो जर्जर भवन में था, इसके बाद बिल्डिंग गिरा दी गई है और तब से जो है हम लोग इसी पेड़ के नीचे बच्चों को पढ़ाते हैं।
कितने महीने हो गए इसे?
जब से स्कूल खुला है तब से कंटिन्यू, जब पिछली बार खुला था तब भी हम लोग यहीं क्लास चला रहे थे, कभी धूप में ग्राउंड में, कभी यहीं, और इस बार भी यही स्थिति है कि हम लोग यहीं क्लास चला रहे हैं।
अच्छा, इसके लिए किसी अधिकारी को लिखित सूचना नहीं दी आप लोगों ने?
सर, लिखित सूचना सब जगह जा चुकी है।
क्या कहा उन्होंने?
अभी तो कोई सूचना नहीं आई है, बस यही है कि सूचना दी जा रही है, रिमाइंडर भी कराया जा रहा है हर बार।
अच्छा, बरसात का मौसम है, पेड़ के नीचे स्कूल है, काफ़ी परेशानी होती होगी।
सर, परेशानी नहीं, बहुत परेशानी होती है। यहाँ आप खुद ही देख रहे हैं, यहाँ धूप ऐसे ही छाएँ, आज तो ठीक है मौसम, कभी कभी बहुत तेज़ धूप हो जाती है। बारिश का भी मौसम होता है, कभी कभी छुट्टी भी कर देनी पड़ती है बाद में, जैसे बारिश होती है तो।
बरसात में बच्चे भीग जाएं तो बीमार पड़ने का खतरा?
बिल्कुल सर, बीमार पड़ने का खतरा रहता है। एक ही कमरा है, उसमें बच्चों को बैठाने की बिल्कुल जगह भी नहीं है।
अच्छा, क्या कभी बीएसए यहाँ जांच करने के लिए नहीं आए, देखने के लिए?
नहीं, इस बीच में कभी नहीं आए जांच करने के लिए।
स्कूल जब से डिमोलिश कराया गया तब से बीएसए नहीं आए यहाँ पे?
तब से नहीं नहीं सर।
वहीं स्कूल के इंचार्ज प्रधानाध्यापक नवीन पांडे का कहना है कि पिछले वर्ष स्कूल भवन को जर्जर बताकर गिरवा दिया गया था और नए स्कूल भवन बनाने के लिए प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन इस प्रस्ताव पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हो सकी है और बच्चे खुले आसमान के नीचे बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं। वहीं
का भवन
हमारा विद्यालय जो है पिछले साल ही जर्जर भवन में था तो वो गिरा दिया गया है विभाग के द्वारा। और जर्जर भवन की पिछले साल सूचना गई थी, सूचना मांगी गई थी, उसी के तहत जर्जर भवन को नीलाम किया गया था और जर्जर भवन को ध्वस्तीकरण विभाग द्वारा कराया गया है। और अभी तक नई बिल्डिंग चूँकि मिल नहीं पाई है, इसलिए हम लोग विद्यालय खुलने पेड़ के नीचे पढ़ा रहे हैं।
अच्छा, क्या या कोई प्रस्ताव आपने भेजा था इसके लिए?
हाँ, एप्लीकेशन अपने बीओ सर के माध्यम से कई बार हम लोग जो है विभाग में दे चुके हैं और वहाँ से बताया गया है कि प्रस्ताव भेज दिया गया है और बिल्डिंग का इंतज़ार हम लोग कर रहे हैं, तब तक बच्चे किसी तरीके से पेड़ के नीचे अपना पढ़ रहे हैं।
अच्छा, जैसे बरसात का मौसम है, ऐसे में आप पेड़ के नीचे पढ़ा रहे हैं, कितनी परेशानी होती है?
जी। सर, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है क्योंकि जब बारिश शुरू हो जाती है तो मजबूरन हम लोगों को विद्यालय बंद करना पड़ता है, बच्चों के लिए छोड़ देना पड़ता है इनको।
तो बच्चों की शिक्षा में जो ठहराव आता है उसके लिए आप किसको जिम्मेदार समझते हैं?
सर, अब परिस्थिति और विद्यालय भवन न मिलने की वजह से ही ये दिक्कत है। हम लोग उम्मीद करते हैं कि हमारा विभाग जल्दी से जल्दी भवन दे ताकि बच्चों को दिक्कत ना हो।
कितनी संख्या है बच्चों की?
बच्चों की हमारे यहाँ टोटल इस बार एक सौ चौंसठ बच्चे हैं नामांकित।
खुले आसमान के नीचे बैठकर पढ़ाई करते बच्चों की इस तस्वीर को देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारी ना तो बच्चों की पढ़ाई को लेकर संजीदा हैं और ना ही उन्हें इन बच्चों के सुरक्षा की फिक्र है। यह तस्वीर शासन के उन जिम्मेदार नुमाइंदों पर भी तमाचा है जो 21वीं सदी में आधुनिक शिक्षा व्यवस्था का दावा करते हैं।
इस समय हम मौजूद हैं हल्दरमऊ ब्लॉक के UPSkapoorpur स्कूल में, जहां पर सरकारी स्कूल की बिल्डिंग डिमोलाइज करा दी गई है और बच्चे एक पीपल के पेड़ के नीचे पढ़ रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं इन बच्चों को। ये ज़मीन पर बैठे हुए बच्चे हैं, ये पढ़ रहे हैं। इन बच्चों से बात हुई तो उनका कहना है कि ज़मीन पर कभी-कभी ऊपर से लकड़ियाँ गिरती हैं, बिच्छू गिरते हैं, चौकी गिरती हैं और कभी-कभी सांप भी निकल आते हैं, जिससे इन बच्चों को हमेशा खतरा बना रहता है। लेकिन एक साल होने को है, अभी तक जिम्मेदारान इस पर नजर। अब ये देखने वाली बात है कि ये बच्चे कब नई बिल्डिंग में जाकर पढ़ेंगे और इन इनकी समस्याओं का निदान होगा। Newsarticle के लिए रोहित तिवारी।